जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको बहुत ही अच्छा उपाय बताऊंगा नवरात्रि का। इस उपाय से तंत्र मंत्र, कोकबंधन, नजर दोष सब कुछ खत्म होगा, किए कराए का प्रभाव भी खत्म हो जाएगा। पुत्र प्राप्ति में रुकावट आ रही है तो वह भी दूर होंगी और पुत्र धन की प्राप्ति होगी। नवरात्रि का यह उपाय बहुत ही चमत्कारी है। जैसे मैं बताऊं उसी प्रकार से आपको यह उपाय करना है। आप सभी जानते हैं कि नवरात्रि में हम माता के नौ स्वरूपों की आराधना करते हैं और सभी भक्त अपनी अपनी मनोकामना बोल करके माता से प्रार्थना करते हैं और माता उन सभी की मनोकामना पूरी करती हैं। नवरात्रों में जो भी उपाय किया जाए उसका कई गुना फल प्राप्त होता है और दिन आप जो उपाय करेंगे उससे कई गुना फल नवरात्रों में प्राप्त होता है। तो यहाँ पर माता की आपने कलश स्थापना की है, माता की अखंड ज्योत जल रही है, खेतरी बीजी है, आप प्रतिदिन माता की पूजा कर रहे हैं तो आपको यह उपाय नवरात्रों में किसी भी दिन कर सकते हैं। आप नवमी तक कभी भी यह उपाय कर सकते हैं। इसके लिए आपको पीली सरसों लेनी है, एक काला धागा लेना है और धागा आपको अपने बराबर का लेना है, अपनी एड़ी से चोटी तक का नाप करके। जिस व्यक्ति को या स्त्री या पुरुष को यह परेशानी आ रही है वह अपने शरीर का धागा नापें और उसको सात बार फोल्ड कर लें। फोल्ड करके यह धागा आप रख लें, माता के सामने रख दें। पीली सरसों माता के सामने रख दें। साथ ही आपको एक सुपारी माता के सामने रख देनी है। उसके बाद में आपको क्या करना है कि एक जायफल भी माता के सामने रख देना है, साथ ही लौंग और इलायची, साथ ही आपको गाय का घी भी लेकर के आना है। थोड़ा सा लौंग आपको लेनी है, जितनी आपकी उम्र है उतनी लौंगें लेनी है। मानो आपकी बत्तीस साल की उम्र है या चौंतीस साल की उम्र है तो आप उतनी लौंग ले लेंगे और उससे आधे, जैसे आपकी चौंतीस साल की उम्र है तो आपको चौंतीस लौंग ले लेनी है और आपको सत्रह बतासे ले लेने हैं। इस प्रकार से आपको ले लेना है। प्रत्येक बतासे में दोनों दो लौंग लगा करके एक प्लेट में रख लें और माता के सामने रख दें। जैसे मैं बता रहा हूँ विस्तार से, सादा तरीके से आपको बता रहा हूँ। और मंत्र मैंने दिया हुआ है लास्ट में स्क्रीन पर, वो मंत्र लिख करके आपको रख लेना है। प्रत्येक कार्य में, प्रत्येक उपाय में वो मंत्र काम आएगा।
प्रत्येक बतासे में दो लौंग लगा करके माता के सामने रख दें। पूरा सामान आओ वहीं पर आप इलायची, आपको ग्यारह इलायची रख लेनी है। अब आपको क्या करना है कि जैसे आप प्रतिदिन की पूजा करते हैं उसी प्रकार से आप पहले पूजा कर लें। उसके बाद में आपको हाथ में जल लेकर के संकल्प करना है कि हे मातेश्वरी, आपके पुत्र प्राप्ति की परेशानी है या आपके ऊपर नजर दोष है, किया कराया है। नजर दोष बहुत बुरी होती है, या किया कराया, जैसे अचानक आदमी तरक्की करता है, अच्छा खासा पैसा कमाता है और बहुत से लोगों की नजर लग जाती है, यार ये बहुत बढ़िया पैसा कमा रहा है, अच्छा खासा ये तरक्की कर रहा है, ऊंचाइयों को छू रहा है, तो लोगों की नजर लग जाती है। बहुत से लोग करा देते हैं चिढ़ करके, ईर्ष्या बस, जल से बस। बहुत से लोगों को जैसे रास्ते में जा रहे हैं, किसी का किया कराया का फेंका हुआ होता है, उसके ऊपर पैर पड़ जाता है या नाक जाते हैं, लांग जाते हैं उसको, तो उससे भी परेशानी आ जाती है। अगर आपके ऊपर किए कराए का प्रभाव है या आपके घर पर नजर दोष है तो आपकी बरकत रुक जाएगी, प्रमोशन नहीं हो पाएगा, बच्चे कहना नहीं मानेंगे, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, पति पत्नी में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, परिवार वालों में अनबन शुरू हो जाती है, किसी ना किसी बात को लेकर के रोज कलेश होते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि आपको ऊपर हाई या नजर दोष या किया कराया है। काला धागा, आप सभी जानते हैं कि काला धागा बहुत प्रयोग किया जाता है और अक्सर ज्यादातर जो लोग वीडियो देख रहे हैं, काफी लोगों ने काला धागा बांध भी रखा होगा। काला धागा हाय नजर दोष बुरी बलाओं से बचाता है। अक्सर किसी को नजर लग जाती है तो वो मंदिर जाते हैं और काला धागा बनवा करके आते हैं, पहनते हैं, या बहुत से लोग वैसे सादा पहन लेते हैं, तो काले धागे का विशेष प्रयोग किया जाता है। तो ये सारा सामान आपको माता के सामने रख देना है। उसके बाद में गाय का उपले पर, गाय के उपला ले लें या समधा ले लें, लकड़ी जो होती है आम की, थोड़ी सी अग्नि आपको माता के सामने जला लेनी है। माता के सामने अग्नि जला करके फिर आपको जो बतासे आपने रखे हैं, पहले आपको संकल्प करना है, उसके बाद में एक एक बतासा उठाते जाना है और उस अग्नि में डालते जाना है। पहले आपको श्री गणेशाय नमः इस मंत्र की पांच आहुति डालनी है। एक साइड में घी रख लें और एक साइड में थोड़ी सी सामग्री रख लें। घी गाय का होना चाहिए, पांच आहुति घी की देनी है आपको श्री गणेशाय नमः कह करके, या आप ओम व्यानाय स्वाहा, उदानाय स्वाहा, समानाय स्वाहा, ध्यानाय स्वाहा, अग्नि स्वाहा, इन मंत्रों को बोल के भी पांच आहुति दे सकते हैं। उसके बाद में आप माता के मंत्र सर्वबाधा विनिमुक्तो धन्य धान्यम सुतन मनुष्यामृत प्रसादनम भविष्यति न संशय, या आप सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधके शरणे त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते, इस मंत्र की ग्यारह आहुति आपको देनी है। दोनों मंत्रों में से कोई सी भी मंत्र की आहुति दे सकते हैं, बिना संकल्प के नहीं करना आपको ये उपाय।
जब आप ग्यारह आहुति दे ले तो फिर आपको ग्यारह आहुति अपने इष्ट देवता के नाम से देनी है और ग्यारह आहुति नौ माता के नाम से देनी है। उसके बाद में ओम ह्रीम श्रीम क्लीम चामुंडा देव्य नमः, इस मंत्र को बोलते जाएं और एक एक बतासा अग्नि में डालते जाएं, सारा डाल दें। और जब ग्यारह बतासे रह जाएं लास्ट में तो प्रत्येक बतासे पर इलायची रख रख के आपको अग्नि में डाल देना है। एक चीज का भी ध्यान रखना है कि जब आप ये उपाय कर रहे हो तो माता के सामने नारियल भी चढ़ा देना है आपको और पीले मिठाई के पांच पीस केसर डाल के माता को अर्पण कर दें। जब बतासे आप पूरे डाल दें, लौंग इलायची की आहुति हो जाए, उसके बाद में जो पीली सरसों आपने रखी है उसमें से थोड़ी सी पीली सरसों उसमें डालेंगे, बची हुई पीली सरसों आप घर में डाल देंगे। अब आपको क्या करना है कि जो धागा आपने लिया है, रखा है माता के सामने, वो धागा उठा लेंगे और एक पीस पीली मिठाई का उठा लेंगे। जिसको परेशानी हो रही है वह एक दीपक के साथ में दीपक लेके जाएं, उसमें दो लौंग डाल दें। पीपल वृक्ष के नीचे पहले आप मनोकामना बोलेंगे, फिर पीली मिठाई वहां पर रख देंगे, दीपक जला के दो लौंग उसमें डाल देंगे और जो धागा है वो पीपल वृक्ष से लपेट देंगे। पीपल वृक्ष से लपेटने के बाद में जो आपने नारियल माता के सामने चढ़ाया है वो प्रसाद के रूप में आप ले लेंगे और उसका प्रसाद बांट के आपको खाना है। तो ये बहुत ही अच्छा उपाय है, कभी भी कर सकते हैं आप। धन, पुत्र, सुख, समृद्धि सब कुछ प्राप्त होगा। पीपल वृक्ष से जब आप लपेट रहे हो तो उस समय आप अपनी मनोकामना बोलना है, छह परिक्रमा देनी है, फिर लास्ट में एक बार सात लड़ करके उसे एक बार में ही लपेट दें। तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।